समाजवादी पार्टी से ये उम्मीद करना कि वह किसी नियम को माने, किसी शिष्टाचार को माने, ये एक कपोल कल्पना ही कही जा सकती है। इससे ज़्यादा तो सदन में भी चर्चा का विषय आएंगे ही, उस पर रखेंगे।
समाजवादी पार्टी पहले भी इन सवालों पर धरना देना चाहती थी। हमारे विधायक जाकर के सदन के में बैठ करके और सदन के बाहर धरना देना चाहते थे, सरकार ने रोक लिया।
सोमवार को विधानसभा के मानसून सत्र के पहले दिन जहां समाजवादी पार्टी की तरफ से धरना प्रदर्शन किया गया, तो वहीं सपा के इस धरना प्रदर्शन पर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने भी पलट कर जवाब दे डाला। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने ट्वीट करते हुए वीडियो शेयर किया और बोला कि समाजवादी पार्टी से ये उम्मीद करना कि वे किसी नियम को मानेंगे, किसी शिष्टाचार को मानेंगे, इसे कपोल कल्पना ही समझा जा सकता है। लेकिन जैसे ही Yogi Adityanath ने सपा पर हमला किया तो Akhilesh Yadav भी मैदान में उतरते हुए मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का जवाब देने पहुंच गए।
किसी भी दल को और किसी भी व्यक्ति को लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात रखने में कहीं कोई बुराई नहीं है, हर एक व्यक्ति को है। नियमानुसार अगर उन्होंने कोई परमिशन मांगी होगी तो पुलिस उन्हें सुरक्षित और सही मार्ग अवश्य देगी और परमिशन भी देगी, इसमें कोई संदेह नहीं। लेकिन यह दायित्व संबंधित और जिम्मेदार नागरिकों या जिम्मेदार संगठन और राजनीतिक दलों का एक नैतिक दायित्व कर्तव्य भी बनता है कि अपने किसी भी आंदोलन के लिए या किसी भी प्रोसेशन के लिए उनको नियमानुसार परमिशन मांगनी चाहिए और बिना पब्लिक व्यवस्था को, लोक व्यवस्था को भंग किए उस कार्यक्रम को निर्विघ्न संपन्न करने की व्यवस्था देने का दायित्व प्रशासन का है। प्रशासन उसके तहत ही अपने कार्रवाई को आगे बढ़ाएगा। उन्होंने अगर परमिशन मांगी होगी तो जरूर जो भी उनके लिए सरल और सुरक्षित मार्ग होगा प्रशासन ने वो उनको उपलब्ध कराया होगा। मुझे लगता है समाजवादी पार्टी से ये उम्मीद करना कि वह किसी नियम को माने, किसी शिष्टाचार को माने, ये एक कपोल कल्पना ही कही जा सकती है।
ये समाजवादी पार्टी पहले भी इन सवालों पर धरना देना चाहती थी। हमारे विधायक जाकर के सदन के में बैठ करके और सदन के बाहर धरना देना चाहते थे, सरकार ने रोक लिया। आज जब हम सब लोग पैदल जाना चाहते थे उस समय भी रोका गया है। आखिरकार ये कैसी सरकार है जो विधायकों को, पूर्व मंत्रियों को, कई कई बार के विधायक हैं, पूर्व स्पीकर हैं, बड़े बड़े पदों पे पूर्व में लीडर ऑपोजिशन रहे, वो सब साथ हैं, उनको सदन में नहीं जाने दे रहे। आखिर सदन में जाकर के हम अपनी जनता की तो बात उठाते हैं, आखिरकार सरकार क्यों नहीं फेस करना चाहती है? और सरकार इसीलिए नहीं फेस करना चाहती है क्योंकि हर मुद्दे पर सरकार असफल हुई है। लेकिन लोकतंत्र के मूल्यों को बचाने के लिए समाजवादी पार्टी इसी तरह यही सड़क का रास्ता अपनाएंगे। जब सदन में इन्होंने नहीं जाने दिया तो सदन चला करके वंदे मातरम से शुरुआत कर करके और हमारे जो विधायक अरविंद गिरी जो हमारे बीच नहीं रहे, उनकी भी शोक सभा कर करके खत्म की है। और अगली रणनीति क्या होगी वो भी हम लोग विधायक बैठ करके तय करेंगे।
बता दें कि Akhilesh Yadav मानसून सत्र शुरू होते ही लगातार सरकार पर हमलावर बने हुए हैं। महंगाई, बेरोजगारी, किसानों की समस्या को लेकर सपा सड़कों पर प्रदर्शन करने में जुटी हुई है। ऐसे में देखना होगा कि आने वाले दिनों में सदन की कार्रवाई में क्या कुछ देखने को मिलता है। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak।